नमस्कार आप देखरें नेक्स स्पेच्छल मैं हूँ आपके साथ प्रिती हमारे आस पास का वातावरन और्जा को प्रभावित करता है घर में मौजूद कुछ चीजे घर के सदेस्यों पे काफी बुरा प्रभाव डालते हैं वास्तु के नुसार उन्हें घर में बिल्कुल नहीं रखनी चाहिए वास्तु सास्त के नुसार घर में रखी हर चीज में एक एक उर्जा होती है कुछ चीजे घर में सकरात्मक परिनाम लाती है तो घर की कुछ चीजों से नकरात्मक उर्जा निकलती है हमारे कुछ काम या घर में मौज़ूद ये कुछ चीजे नकरातम उर्जर लेकर आती है इसलिए समय रहते हैं ये ठीक करने की जरूरत है आये जानते हैं इनके बारे में कबुत्तर का घोसला कभी घर मिल गए कबुत्तर का घोसला ना बनने दे कबारा माता लक्ष वो उस घर में नहीं वास करती जिस घर में कबार या फिर खराव समान पड़ा हो अगर आपके ठीक करवाने के लिए लंबे समय से रखा हुआ है तो उसे यह तो जल्द करवाले ठीक या फिर उसे घर से बाहर कर दे काटेदार पोधे वास्तो सास्त्र की घर में लगाए गए जाने वाले पोधे को ले कर भी खास बाते बताए गई है वास्तो के मताविक घर या आंगर में कभी भी काटे वाले पोधे नहीं लगाए काटे दर पौधे घर में आर्थिक समस्य है उत्पन करती है इसलिए ऐसे पौधे लगाने से बचे जाले घर में जान लगे जाले नकरात्म कुर्चा के सबसे बड़े श्ट्रोथ है जिस घर में गंदगी हो जाले होते हैं वहां मातालक्ष मी नहीं टिकती घर में कभी भी जाले ना लगने दे माना जाता है कि घर में जाले लगने लगे हो तो घर के सबसे उसे बने काम बिगड़ने लगते हैं सीलन जिस घर में दिवारों में सिलन हो महा कभी भी धन टिक कर नहीं रहता है ऐसे घर के सदसे को हमेशा आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ता है अगर आपके नल से पानी टपकता है तो उसे जल से जल ठिक करवा ले जाडू जाडू को माता लक्षमी का प्रतिक मना जाता है वास्तो सासर में घर में जाडू को रखने से कुछ खास नियम बताए गया है जाडू को हमेशा ऐसे स्थान पे रखे जहां किसी की नजर न जाए चाडो को कभी भी खड़ा करके नहीं रखे घर में साम को समे चाडो भी लगाना निसेद माना गया है